आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष श्रीमद् भगवत गीता के त्रयोदश अध्याय के षष्ठम श्लोक के ऊपर प्रवचन करने जा रहा हूं। यह छठा श्लोक कहता है, श्री भगवान उवाच, श्री भगवान कहते हैं, इच्छा द्वेषः सुखम दुखम संघातश्चेतना धृतिः एतत् क्षेत्रम समासेन सविकारम उदाहृतम। अर्थात इच्छा, द्वेष, सुख दुख, संघात, चेतना, धृति, ये जो हैं, ये क्षेत्र के संक्षेप में कहे गए विकार हैं। तो यहाँ भगवान ने सबसे पहले इच्छा का नाम लिया है। तो इच्छा जो है वह मूल विकार है, प्राथमिक विकार है, इसी से बाकी विकार होते हैं। इच्छा ही हमारे सुख दुख सब चीज का कारण है, क्योंकि पहले इच्छा उत्पन्न होगी तब उस इच्छा को प्राप्त करने की इच्छाएं और बलवती होंगी, फिर उसके बाद कर्म की इच्छा होगी, फिर बाकी इच्छा होगी। तो पहले पाने की इच्छा हो जाएगी, भोगने की इच्छा हो जाएगी, फिर जो है उसके हिसाब से वैसी भाव इच्छा बनेगी, फिर कर्म इच्छा बनेगी, और फिर बाद में सब घटनाएं घटेंगी, सुख दुख पैदा होंगे, राग द्वेष जो कुछ भी पैदा होंगे सब इच्छा से ही पैदा होंगे। तो इच्छा मूल विकार है। और यहाँ जो बताया जा रहा है ये समष्टि नहीं बल्कि व्यष्टि बताया जा रहा है। इसके पहले जो बताया गया था वो समष्टि बताया गया था, समष्टि क्षेत्र बतलाया गया था इसके पिछले श्लोक में। अब इस श्लोक में व्यष्टि क्षेत्र बतलाया जा रहा है। तो यहाँ जो भगवान ने कहा है एतत् क्षेत्रम, तो यहाँ इस क्षेत्र का मतलब है कि यह हमारे व्यष्टि, हमारे व्यक्तिगत निजगत शरीरों की बात की जा रही है। यह समग्र पूरे अस्तित्व का, पूरे प्रकृति का बहुत बड़े क्षेत्र पर बात नहीं है।
तो यह जो इच्छा हमारे चित्त पर अंकित हो लिया, अब इसने जन्म दिया किस किस चीज़ का? तो भगवान कहते हैं कि द्वेष का। यदि कामना की पूर्ति नहीं हो तो क्या होता है कि हमारे भीतर में क्रोध की उत्पत्ति होती है। कामात अभिजायते क्रोधा। क्रोधा स्मृति विभ्रम। स्मृति भ्रंशाद बुद्धि नाशो बुद्धि नाशात प्रणश्यति। तो यहाँ पर जो है कामना से जो है क्रोध उत्पन्न होता है, जैसे कि ये दूसरे अध्याय में भगवान ने बताया था। तो यहाँ पर यह है कि इच्छा से द्वेष होता है। द्वेष का मतलब कि वह वह इच्छा जो कि अब पूर्ति के लिए बहुत प्रयास किया जा रहा है, लेकिन वहाँ बाधाएँ आ जा रही हैं। कोई व्यक्ति, कोई घटना तो कोई ना कोई बाधा हो जा रहा है तो हमें क्रोध हो जा रहा है। तो अब सामने वाला तो क्रोध प्रकट कर दिए, नहीं है तो किस पर प्रकट करें तो हमारे भीतर में दब जाता है। यदि किसी व्यक्ति से लगता है यही व्यक्ति अड़चन डालता है तो उसके प्रति घृणा हो जाती है, द्वेष हो जाता है। हमारा अपमान करता है तो द्वेष हो जाता है, हमारा कुछ हानि पहुंचाता है द्वेष हो जाता है, मन में उसके प्रति कटुता भरी रहती है और वह एक घाव का रूप धारण करता है। फिर उसी के हिसाब से घृणास्पद हमारे शब्द निकलते हैं और हमारे भाव और कर्म निकलते हैं। अब इसके बाद जो है सुखम, सुख क्या है? सुख का मतलब है कि हमारे मन के अनुकूल घटनाएँ घटे, हमारे मन के अनुकूल व्यक्ति मिले, हमारे मन के अनुकूल सब बातें हों, भाव हों, इस दुनिया में सब कुछ हमारे अनुकूल होता जाए, तब हम कहेंगे बहुत सुख है। लेकिन यह भी अगर अनुकूल भी होता जाएगा तो वह अनुकूलता अपने आप के भीतर में प्रतिकूलता रखती है, इस बात को हम नहीं जानते हैं। तो जो हमारे कष्ट आए हैं वो इसलिए आए हैं क्योंकि हमने कभी उस अनुकूल को चाहा था, यानी इस प्रतिकूल को चाहा था जो कि अब कष्ट के रूप में आ रहा है, दुख के रूप में आ रहा है। इसके बाद क्या है दुखम। तो दुखम क्या है? मन के प्रतिकूल घटने वाली घटनाएँ, मन के प्रतिकूल मिलने वाले व्यक्ति, मन के प्रतिकूल होने वाले कुछ भी भाव, ये सब सब जो हैं ये दुख हैं जो मन के प्रतिकूल होते हैं, और वे सब हमारी अनुकूलता की कामना की वजह से ही उत्पन्न हुए हैं। यानी हमने चाहा था, और जब हमने चाहा था और अगर वो हमें मिला था तो मिला था, उस पर सुख दिया था, लेकिन साथ में दुख रखा हुआ था जो हमें बाद में फिर मिल गया।
या हमने चाहा और उस वक्त वो मिला ही नहीं तो वो तो उसी समय दुख हो गया। तो यदि वह चित भी हुआ तो भी हमारे खिलाफ ही गया और पट भी हुआ तो भी हमारे खिलाफ गया। चित हुआ, हमारे हिसाब से हो गया तो कुछ समय बाद जाकर के वो दुख लाया, पट हो गया तो तत्काल ही ले आया। यानी दुख तो भोगना ही भोगना है। प्रतिकूल घटना होनी होनी है। तो जो आज अनुकूल घटना घटी है वही हमारे लिए प्रतिकूल घटना का कारण बनेगी। आज हमने अनुकूल घटना की शादी कर ली तो अब वही शादी जो हमारे लिए दुख लाई, प्रतिकूल घटना घटेगी। आज अनुकूल घटना घटी, बेटा पैदा हो गया, तो कल प्रतिकूल घटना घटेगी, कोई बीमार पड़ेगा, कुछ होगा या बड़ा होगा तो हमें गाली देगा, मारेगा, कोसेगा या तमाम तरह की चीजों को वह करेगा, उसके कारण फिर तकलीफ होगी। तो जो अनुकूल घटना हमने चाही वही घटना हमारे लिए प्रतिकूल घटना लेकर के आई और वो सदैव लेकर के आती है। लेकिन हम सोचते हैं कि चलो जब प्रतिकूल आएगी आएगी, अभी तो अनुकूल आ जाए। जो खीर हमने खूब खाई, खाए, खूब मजा दिया, वही हमारा पेट खराब कर दिया, गैस पैदा कर दिया या उल्टी होने लगी, तो वो अब प्रतिकूलता ले आई। और अगर हमने हजम भी कर लिया तो हमारा उससे राग बन गया, फिर वह राग कि हमें फिर मिले, वह एक दुख ले आया। फिर हमें बार बार की कामना होगी, फिर उसके लिए हम परेशान होंगे, नहीं मिलने से दुखी होंगे, मिल जाने पर लोभ होगा, फिर और खा लेने की इच्छा होगी, फिर भरेगा, फिर शरीर में विकार होगा, शरीर में रोग होंगे। तो हमारी वही कामनाएँ, वही इच्छाएँ जो सुख लाई थी वही दुख भी ला रही हैं साथ ही साथ। उसमें वह निबद्ध है, उसके साथ संयुक्त है। अब इसके बाद है संघात। संघात यानी मिल जाना, जुड़ जाना, रिएक्शन कर जाना और ऐसा रिएक्शन करके एक आकार दे देना, एक ढांचा बना देना, एक मॉडल, एक फॉर्म बना देना, ये संघात है। तो यह जो क्षेत्र है यानी हमारा यह जो शरीर है, यह संघात है। किनका? चौबीस तत्वों का यह संघात है और इससे हमारा यह शरीर विकार के रूप में उत्पन्न हुआ है। तो चौबीस तत्वों का वर्णन पिछले श्लोक में किया गया था, जिसमें महाभूत थे, हमारी इंद्रियाँ थी, उनके विषय थे। <clears throat> तो ये चौबीस जो तत्व हैं, ये संघात से हुए हैं। और सिर्फ़ यही नहीं, जितने भी यहाँ पर घटनाएँ घटती है, हम कुछ खाते हैं तो उसके साथ भी रिएक्शन होता है, संघात होता है, जुड़ाव होता है। कोई व्यक्ति मिलता है, उसके साथ भी संघात होता है, हमारी इंद्रियाँ जुड़ती हैं। तो कोई व्यक्ति मिले, कोई वस्तु मिले तो सदैव जो है संघात होगा, उसके साथ जुड़ाव होगा। और उससे हमारे शरीर का निर्माण होता है। यह भी एक विकार है, या यह हमारे शरीर का निर्माण करता है। उसके बाद है चेतना। यहाँ पर शुद्ध चेतना से मतलब नहीं है, यहाँ पर इससे मतलब है जो हमारे शरीर को धारण कराने में समर्थ है, यानी जो प्राण शक्ति है और जिससे हम सोचने, विचारने, इन सब में समर्थ होते हैं, जो हमारे व्यवहारिक जीवन में काम आता है, जिससे हम अपने को बढ़ा पाते हैं, अपने को निर्देशित, संचालित कर पाते हैं, वे ही सब जिससे हम सोच पाते हैं तो चेतना का हम मामला मानते हैं। हम कुछ आदेश निर्देश देते हैं, वाणी से बोलते हैं, इशारे से बोलते हैं, सब चेतना का विषय हो जाता है। तो यह चेतना भी क्षेत्र का ही विषय है, क्योंकि यह प्राण शक्ति का विषय है, हमारे सब चीज सबको चला रहा है। इसके निकल जाने पर हम निष्प्राण हो जाते हैं, चेतना शून्य हो जाते हैं, और रहने पर हमारी चेतना विद्यमान मानी जाती है। लेकिन यह वह चेतना नहीं है जो अविभाज्य तत्व कहा जाता है, या वह चेतना नहीं है, यहाँ पर यह समझ लेना चाहिए। यहाँ पर शरीर से संबंधित जो चेतना, यानी उस चेतना का यह विकार है, जो वह शुद्ध चेतना है, जो अविभाज्य तत्व है, जिसको आत्मा भी कहते हैं, उस चेतना का ही यह विकार है। तो यह भी चेतना शब्द के रूप में प्रयोग हुआ है, परंतु यहाँ पर इसे विकार समझना चाहिए।
तो जो हमारे बुद्धि, विवेक, ये सब सब काम करते हैं, मन काम करता है, ये सब सब इसी चेतना की वजह से। ये विकार है। हमारे प्राण शरीर में संचालित होते हैं तो इस चेतना के कारण है। और यह इस प्रकार की चेतना का क्षय भी होता रहता है। हम भूलते भालते भी रहते हैं बहुत सारी चीज़ों को। इसीलिए यह विकारग्रस्त है, इसका क्षय होता है। हम बहुत सी चीज़ों के भूल जाते हैं। जब हम सोचते हैं तो विश्लेषण में भी हम गड़बड़ कर देते हैं, बोलते हैं तो उसमें भी गड़बड़ी हो जाती है। तो इसलिए यह विकारग्रस्त है। शुद्ध चेतना विकारग्रस्त नहीं होती है। हम देखते हैं, देखने की हमारी जो क्षमता है, इसमें विकार होते हैं। कभी कोई बढ़िया चीज़ दिख गया, कभी किसी चीज़ में कोई चीज़ दिख गया, बाद में हम कंफ्यूजन अपना दूर करते हैं, ओह ये जो दिखा ये सही नहीं था, ये तो तमाशा था। तो इस तरह से जो है हमारी यह जो चेतना है यह लगातार बदलती रहती है। ऐसी जो चेतना है यह विकारग्रस्त चेतना है। अब इसके बाद है धृति, यानी धारण करने की क्षमता। तो यह जो धृति है, जो धारण करने की हमारी क्षमता है, तो हम बहुत सारी चीज़ों को धारण करते हैं, जिसमें वस्तु है, भाव है, व्यक्ति हैं, अनुकूल प्रतिकूल घटनाएँ हैं, सोच है, विचार हैं, ये सब सब हम धारण करते हैं। जो हमारे अनुकूल लगता है उसको धारण करते हैं, प्रतिकूल लगता है उसे हम भूलना चाहते हैं, लेकिन फिर भी नहीं भूल पाते हैं, हमारा भीतर का शरीर धारण कर ही लेता है उसे। तो यह जो धारण है जो हमारे हिसाब से भी चलता है, हमारे हिसाब से नहीं भी चलता है। तो यह जो धृति कहलाती है, यह शक्ति, यह भी शरीर का ही एक विकार है। हम कभी किसी चीज़ को धैर्यपूर्वक सुनते हैं, कभी धैर्यपूर्वक नहीं सुनते हैं, कभी हमारा धीरज जवाब दे जाता है। विपत्ति आने पर हमारा धीरज जवाब जाता है, मन चंच-, चंचल हो जाता है, व्यथित हो जाता है, हम इधर उधर भटकते हैं, परेशान होते हैं। जब हमारे अनुकूल घटना घट गई है, हमें और कोई काम नहीं है, हम कोई अथक परिश्रम नहीं कर रहे हैं, तो हम ऐसा लगता है हम शांत हैं, तो उस वक्त जो है हमारा धैर्य अच्छा होता है। सुबह सुबह हमारी ऊर्जा अच्छी रहती है, उस वक्त हमारा धैर्य अच्छा होता है, हम किसी बात को अच्छा समझते हैं। साँझ होते होते हम इतने व्यथित हो जाते हैं, इतने प्रताड़ित हो जाते हैं कि हमारा धैर्य घट जाता है और हम तुरंत ही उलट के पलट के लोगों को जवाब दे देते हैं।
तो यहाँ जो है तामसी गुण आ जाता है तो हमारा धैर्य जो है यह तमस में चला जाता है। अगर वही सात्विक धैर्य हो तो हम अच्छी चीज़ों को ग्रहण करते हैं, भगवत भजन को ग्रहण ग्रहण करते हैं, हरि नाम को करते हैं तो ये सात्विक धैर्य है, सात्विक धृति है। धर्म का यह भी एक लक्षण माना है मनु ने, धृति क्षमा दमो अस्तेयम शौचम इंद्रिय निग्रह। तो धृति क्षमा ये सब जो है, इसमें धृति को भी शामिल किया गया है और मनोनिग्रह को ये ये जो धर्म के दस लक्षण बताए गए हैं, उसमें धृति को भी बताया गया है। तो यह भी एक विकार है, लेकिन अगर यह सात्विक हो तो हमारे हित का है, हमें अध्यात्म की ओर ले जाता है, हमें अच्छा रास्ता बताता है, हमें अच्छा आदमी इंसान बनाता है, हमें नेक इंसान बनाता है। तो धृति भी बढ़िया चीज़ है। हम क्या धारण करते हैं? अगर ये तामसी होगा तो हम उल्टा पुल्टा धारण कर लेंगे, शराबियों की संगत धारण कर लेंगे, अच्छा होगा तो हम साधुओं की संगत धारण करेंगे। तो हम कोई भी चीज धारण कर सकते हैं, हमारे में सात्विक प्रवृत्ति है कि राशि की तामसी, इसी पर निर्भर करता है। तो यह धृति भी इस तरह से तीन भागों में बांटा जा सकता है। आगे हम लोग देखेंगे, बाद में भगवान बताते हैं हम लोग को, आगे के अध्याय में, अठारहवें अध्याय में बताते हैं कि ये सब क्या है, सात्विक राशि तामसी। वहां पर हम लोग धृति के विषय में और विस्तार से चर्चा करेंगे। अब भगवान कह रहे हैं कि एतत् क्षेत्रम समासेन, तो यहाँ बताते हैं यह जो क्षेत्र है, जो यह व्यष्टि क्षेत्र है, इसको हम संक्षेप में इसके विकार सहित बताए हैं। तो यह जो हमारा समष्टि क्षेत्र है, वास्तव में हमारा यह जो व्यष्टि क्षेत्र है और यह जो समष्टि क्षेत्र है, ये मूल रूप से मिले ही हुए हैं, मूल रूप से ये एक ही है। ये अलग-अलग सिर्फ कहने मात्र के हैं, आपको समझाने के ही अर्थ में है। मूल रूप से यह एक ही है। जैसे कि लहरें हैं और सागर है, तो लहरें सागर की ही है। तो यह जो हमारा व्यष्टि, यह जो हमारा शरीर है, यह जो इस, यह प्रकृति है, इस प्रकृति से मिला ही हुआ है, इस संसार से यह मिला ही हुआ है। तो इसलिए इस संसार से मिला होने के कारण भगवान यहाँ एतत् कह रहे हैं, यहाँ निर्देशित कर रहे हैं और अलग करने की कोशिश कर रहे हैं क्षेत्रज्ञ को क्षेत्र से। इसीलिए यहाँ पर एतत् शब्द का प्रयोग करके बतलाना चाह रहे हैं कि यह जो क्षेत्र है, यह जो तुम्हारा व्यष्टि क्षेत्र है, यह इस समष्टि क्षेत्र से मिला ही हुआ है। इसलिए इनके चक्कर में तुम ज्यादा मत पड़ो, तुम क्षेत्रज्ञ हो, तुम परमात्मा के साथ एकजुट हो, तुम परमात्मा तत्व हो, परमात्मा के अंश हो, तुम वह हो, तुम आत्म तत्व हो।
तो तुम क्षेत्रज्ञ हो, यह कहना चाह रहे हैं। और यह जो क्षेत्र है, यह तो तुम हो ही नहीं, यह तुम्हारा था ही नहीं, यह तो यहीं का है, यह तो संसार का है। तो इसके फंदे में मत फंसो, क्योंकि यह विकार है, यह तुम्हें विकारग्रस्त करेगा। शरीर के बंधन में बंधोगे, शरीर को ज़्यादा महत्व दोगे, बुद्धि को, मन को ज़्यादा महत्व दोगे तो इसमें फंसते जाओगे, विकारग्रस्त होते जाओगे और क्षेत्र के मोह में फंस जाओगे। तो ऐसा होगा कि जो क्षेत्रज्ञ है वह अनजाना रह जाएगा। तो क्षेत्रज्ञ का किस तरह से क्षेत्र से संबंध विच्छेद हो रहा है, होना चाहिए, इसी को भगवान बतलाना चाह रहे हैं यहाँ पर। तो ज्यों ही हमारा बोध हो जाता है तो हम देखते हैं कि ये सब सब विकार अलग हो गए और हम शुद्ध निर्मल अस्तित्व जो हमारा है, हम अपने शुद्ध अस्तित्व में स्थित हो गए। हम जान गए कि हमारा शुद्ध अस्तित्व यह है और अभी जो हम अपने कहते हैं यह मैं हूँ या यह मेरापन है, तो यह मैं और मेरापन जो है यह विकार ही है, यह शुद्ध नहीं है। वास्तव में शुद्ध मैं क्या है? आत्म तत्व। और मैंपन, मेरापन क्या है? परमात्मा। परमात्मा मेरे हैं, मैं आत्मा हूं। यह जो है शुद्ध स्थिति है। इस शुद्ध स्थिति को ही इंगित करने के लिए भगवान ने यहाँ पर यह एतत् शब्द का प्रयोग करके बताने की कोशिश किया और यह भी कहा है कि इसे मैं संक्षेप में बता रहा हूँ, विस्तार तो उसका बहुत होता जाएगा। और यह विकारग्रस्त है, इस चीज को कह रहा हूँ, इसको समझ लो कि यह विकारग्रस्त है। इसको शुद्ध मत मानो, इसको अपना मत मानो, इसके चक्कर घन चक्कर में मत पड़ो। यह जो हमारा अंतःकरण है, यह जब इन सब के साथ तादात्म्य बना लेता है संसार के साथ, तब उसको लगने लगता है कि यह मैं ही हूं, यह मैं ही हूं। और फिर उसे लगता है कि यह मेरा है, यह मेरा है। तो इस मैं और मेरा के उलझन में वो फंस जाता है और दुखी ग्रसित होता है और वह जन्म मरण के चक्र में फंसा रहता है। यही यहाँ पर भगवान का संदेश है। ओम हरि।